हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं पापड़। तो आज हम बहुत ही अच्छे तरीके से, आसान तरीके से, बिना झंझट के पापड़ बनाएँगे। उसके लिए मैंने कच्चे आलू होते हैं, उनको कट कर लिया है, अच्छे से धो लिया है। और ये मैंने चार चम्मच Sabudana लिया है, ज़्यादा नहीं लेना है। मैंने बड़े चार चम्मच Sabudana लिया है। इनको दोनों को मिक्सी में पीस लेंगे। पहले मैंने साबूदाने को पीस लिया है, बिल्कुल देखो दरदरा पिसा है। इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। उसी तरह जो हमने आलू लिए हैं उनको भी मैं पीस लूँगी। इसी तरह एक घोल तैयार करेंगे आलू का, उससे हम पापड़ बनाएँगे। गर्मियों का मौसम आ गया है, उसमें क्या है, चाय के साथ कुछ चाहिए तो हम बहुत सारे ढेर सारे पापड़ बनाकर रख सकते हैं और चाय के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं पापड़। ये मैंने कढ़ाई में गर्म पानी रख दिया था। ये मैंने तीन गिलास गर्म पानी पहले उबलने के लिए रख दिया था। ये देखो, मैंने जो आलूओं का घोल बनाया था वो मैंने इसमें डाल दिया है। पानी भी दोबारा से ऐड करेंगे। ये जो साबूदाने का मिश्रण तैयार करा था, मैंने जो मिक्सी में पीसा था उसको भी डाल देंगे। आप चाहे तो क्या कर सकते हैं, ठंडे पानी में मिलाकर भी साबूदाने को डाल सकते हैं, उससे गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और आसान भी है। इसी तरह वैसे तो गुठलियाँ इस तरह भी नहीं पड़ती, लेकिन आपको क्या है, थोड़ा ध्यान रखना है, धीमी आंच रखनी है और हल्के हाथ से चलाते रखना है, फिर भी इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। ये मैंने एक मग्गा पानी और डाला है, इसका मतलब टोटल एक लीटर पानी हम इसमें डालेंगे और लगातार धीमी आंच करके इसको चलाते रहेंगे तब तक इसमें एक बॉयल ना आ जाए। उसके बाद इसमें हम नमक और मिर्च दोनों ऐड करेंगे। बिल्कुल टेस्टी से पापड़ हमारे बनकर तैयार हो जाएँगे और बिल्कुल एक दिन में ही ये बनकर रेडी हो जाते हैं, कोई झंझट नहीं है। ये देखो, मैंने नमक डाल दिया है और मिर्च डाल दी है। जो साबुत मिर्च होती है मैंने उनको मिक्सी में पीस लिया था। ये हरा धनिया डालेंगे। ये मैंने हरा धनिया डाला है टेस्ट के लिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसी तरह मैं इसको पकाती रहूँगी सात से आठ मिनट लगातार धीमी आंच पर। अब ये देखो पक चुका है, बिल्कुल थोड़ा मिश्रण गाढ़ा हो गया है। अब मैं गैस को कर दूंगी बंद और इसको पाँच से छः मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखो ठंडा हो चुका है। तो इसको क्या है, अब हम एक पोलोथीन लेंगे। पोलोथीन पे चमचे में लेकर इसको अच्छी तरह थोड़ा सा फैलाएंगे। ये छोटे छोटे पापड़ बनाएंगे हम इसमें और धूप में सूखने के लिए रख देंगे। ये देखो हमारे एक दिन में सुबह मैंने डाला था, शाम तक ये बिल्कुल कड़क सूख गए हैं अच्छे से। कोई ऑयल वगैरह नहीं लगाया था, पोलोथीन पर अपने आप उतर जाते हैं। इस तरह देखो मैंने तल कर भी दिखाया है। बिल्कुल जो आते हैं ना ठेले वाले भैया, उनकी तरह के पापड़ हमने घर पर ही बनाए हैं और बिल्कुल आसान है इनको बनाना। तो इसी तरह देखो हम सभी पापड़ों को तल लेंगे। सभी पापड़ों को इसी तरह हम तल लेंगे तेल में।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर मेरी वीडियो, सभी वीडियो आपको पसंद आती हैं तो नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि जो मैं नई वीडियो डालती हूँ, वीडियो डालते ही आपको मेरी वीडियो का लिंक मिल जाए। इसी तरह देखो मैंने सभी पापड़ों को तैयार कर लिया है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। अब मैं आपको पापड़ तोड़ कर दिखाती हूँ कितने करारे बने हैं। Thank you.